नकलचियों पर लगेगा 10 साल का प्रतिबंध। एईजेई भर्ती, पटवारी लेखपाल भर्ती परीक्षा के साथ ही एईजेई की परीक्षाओं में शामिल नकलची अभ्यर्थियों को उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की ओर से 10 साल के लिए प्रतिबंधित किया जाएगा। साथ ही आयोग नकलचियों के नामों को भी सार्वजनिक करेगा। तो दोस्तों अब आयोग नकलचियों के नामों को भी सार्वजनिक यहाँ पर करने वाला है। मंगलवार को एईजेई परीक्षा से जुड़े अभ्यर्थियों के प्रतिनिधिमंडल से वार्ता में आयोग के चेयरमैन डॉक्टर राकेश कुमार ने अभ्यर्थियों को यह आश्वासन दिया है। आयोग के सचिव गिरधारी सिंह रावत ने इसकी पुष्टि की है। आयोग के सचिव गिरधारी सिंह रावत ने एईजेई परीक्षा के अभ्यर्थियों को मंगलवार को आयोग के चेयरमैन से वार्ता के लिए बुलाया था। दोस्तों मंगलवार कल था। अभ्यर्थियों को चेयरमैन डॉक्टर राकेश कुमार ने आयोग की परीक्षाओं से जुड़े नकलचियों को 10 साल के लिए प्रतिबंधित करने और उनका नाम सार्वजनिक करने का आश्वासन दिया। इसी के साथ आयोग की एईजेई परीक्षा को लेकर एसआईटी की जांच रिपोर्ट आने के बाद आगे की कार्रवाई सुनिश्चित करने का आश्वासन दिया है। तो नकलचियों पर दोस्तों 10 साल का प्रतिबंध लगने वाला है। बहुत से अभ्यर्थी पूछ रहे हैं कि क्या पटवारी का पेपर 12 को होगा। दोस्तों ऐसा अभी कहीं नहीं लिखा है कि पटवारी की परीक्षा 12 को नहीं होगी। तो 12 को दोस्तों आपकी पटवारी लेखपाल की परीक्षा होने वाली है। आज दोस्तों 8 फरवरी है और कल को 9 फरवरी है। तो कल से दोस्तों बस सेवा फ्री है, तो कल से आप जा सकते हैं। जिनका दूर है, जो पहले जा, जाना चाहते हैं तो आप दोस्तों कल से जा, जा सकते हैं 9 फरवरी से। बाकी 10 फरवरी को भी आप जा सकते हैं, 11 को भी आप जा सकते हैं। बाकी आपकी मर्जी आप कब जाना चाहते हैं। कल से दोस्तों बस सेवा फ्री है कल, और उसके बाद 10 को फ्री है, 11 को फ्री है, 3 दिन पहले। और बाकी 12 को पेपर, 12 के बाद दोस्तों 13 को आप वापस आ सकते हैं, 12 को वापस आ सकते हैं, 14 15 तक दोस्तों फ्री बस सेवा फ्री है। तो इसका दोस्तों आप लाभ सभी उठा सकते हैं और सभी अभ्यर्थियों को बता सकते हैं। जिनका अपने जनपद में है तो वहाँ भी आप दोस्तों फ्री में जा सकते हैं बस में, और बाकी जिनका दूर है तो वहाँ भी दोस्तों आप इस तरह से जा सकते हैं। कई अभ्यर्थी हरिद्वार के हैं जिन्होंने पिथौरागढ़ भरा है तो वो कई अभ्यर्थी 9 को चले जाएंगे, कई 10 को चले जाएंगे, कोई 11 को आएगा। तो अपने हिसाब से दोस्तों आप देख लीजिएगा। तो अच्छे से दोस्तों आपको पेपर देने जाना है। 12 को दोस्तों आपकी परीक्षा होने वाली है। बिल्कुल दोस्तों अभी तक दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है कि कहीं नहीं लिखा है कि 12 को परीक्षा नहीं होगी। दोस्तों आप अपनी तैयारी करते रहें, जितना समय दोस्तों जो भी इस बीच में आप पढ़ सकते हैं थोड़ा बहुत, वो आपको जोर से अपना रिवीजन कर लेना है। पीसीएस मेंस बाहरी राज्यों की महिलाओं का आरक्षण रद्द करने से कट ऑफ पर पड़ा असर, महिला आरक्षण से नई मुश्किल। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर ईडब्ल्यूएस के लिए चौरासी गई है, ओबीसी के लिए सतासी गई है, एसटी के लिए चौरासी, एससी के लिए इकहत्तर और बाकी अनाथ के लिए बाईस और अनारक्षित पूर्व सैनिक के लिए तिहत्तर गई है, अनारक्षित महिला के लिए अठहत्तर गई है और जनरल के लिए गई है इक्यानबे दोस्तों कट ऑफ यहाँ पर गई है। तो राज्य के बाहर की महिलाओं को मेंस परीक्षा के लिए शामिल करने के दौरान कट ऑफ मार्क्स काफ़ी नीचे थी। अब 30 प्रतिशत आरक्षण लागू होने से अन्य प्रांतों के अभ्यर्थियों को बाहर करने के बाद मेरिट बदलने से कट ऑफ मार्क्स बढ़ गए हैं, जिससे उत्तराखंड मूल के अभ्यर्थियों पर भी इसका असर पड़ा है। ये कहना है गिरधारी सिंह रावत, सचिव हैं वर्तमान में उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के।
तो पीसीएस मेंस भी दोस्तों आपका देखिए यहाँ पर तेईस से लेकर छब्बीस फरवरी के बीच होगी। पीसीएस मुख्य परीक्षा दोस्तों होने वाली है तेईस से लेकर उनतीस फरवरी के बीच में दोस्तों, तेईस से लेकर छब्बीस फरवरी के बीच में आपकी परीक्षा होने वाली है। पीसीएस मेंस दोस्तों आपका ये होने वाला है। तो आप लोग दोस्तों अपनी तैयारी करते रहें। तो पटवारी का पेपर दोस्तों आपका जो है बारह फरवरी को ही होने वाला है, बिल्कुल आप निश्चिंत रहें और अपनी तैयारी करते रहें। तो ये थी आज की जानकारी। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you friend, thank you so much.